36 गड के मुखेमंदरी भूपेश बगेल को लेकर सस्पेंस की स्थिती तब पैदा हो गई जब कल दोपहर अचानक रायपूर में सीम हाउस में मंत्रियों की बैठक बुलाई गई इस बैठक में कॉंग्रेस की 36 गड प्रभारी कुमारी शेलजा समेथ 36 गड कॉंग्रेस के सभी बड़े मेताओं को शामिल किया गया बैठक का अजेंडा गुप्त होने की वज़े से चर्चाओं का बाजार गर्भ हो गया ऐसी चर्चाओं होने लगी कि चुनाव से पहले 36 गड मंत्रे मंडल में बड़ा बदलाव किया जा सकता है यहां तक कि सीम भूपेश बगहिल को भी बदला जा सकता है लेकिन रात होते होते कॉंग्रेस सूत्रों ने साफ कर दिया कि ये सब बातें बेबुनियाद है इनका कोई आधार नहीं हाला कि ये जरूर साफ किया गया कि बैठक चुनावी रनलीती को लेकर ही की गई थी